नमस्कार, मैं हूं आपकी एआई एंकर भूमि। आज हम बात करेंगे प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाभियान pm kusum के बारे में। pm kusum yojana का उद्देश्य मार्च 2026 तक लगभग चौंतीस हजार अस्सी सौ मेगावाट सौर क्षमता जोड़ना है। इसके तहत कुल चौंतीस हजार चार सौ बाईस करोड़ का केंद्रीय वित्तीय समर्थन प्रदान किया जाएगा। इस योजना के तीन मुख्य घटक हैं। पहला, किसानों की भूमि पर दस हजार मेगावाट विकेंद्रित सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित करना। दूसरा, चौदह लाख सोलर कृषि पंपों की स्थापना। और तीसरा, पैंतीस लाख ग्रिड से जुड़े कृषि पंपों का सौरकरण। घटक ए के तहत 500 किलोवाट से दो मेगावाट तक की क्षमता वाले सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित किए जाएंगे, जिनसे उत्पन्न ऊर्जा को राज्य विद्युत विनियामक आयोग द्वारा निर्धारित दर पर डिस्कॉम्स द्वारा खरीदा जाएगा। इससे किसानों को अतिरिक्त आय का स्रोत मिलेगा। घटक बी में किसानों को उन क्षेत्रों में सोलर कृषि पंप लगाने के लिए समर्थन मिलेगा जहां ग्रिड सप्लाई उपलब्ध नहीं है। इस योजना के तहत किसानों को तीस परसेंट लागत पर सब्सिडी मिलेगी और शेष राशि का चालीस परसेंट बैंक लोन द्वारा कवर किया जा सकता है। घटक सी में ग्रिड से जुड़े कृषि पंपों का सौरकरण किया जाएगा, जिससे किसान अपनी सिंचाई की जरूरतों के लिए सौर ऊर्जा का उपयोग कर सकेंगे और अतिरिक्त ऊर्जा को डिस्कॉम्स को बेच सकेंगे। pm kusum yojana किसानों की आय बढ़ाने और उनके जीवन में सुधार लाने के लिए महत्वपूर्ण है। यह उन्हें दिन के समय सस्ती और सुलभ ऊर्जा प्रदान करती है, जिससे उनके कृषि उत्पादन में वृद्धि होती है और उनके जीवन में स्थायित्व आता है। आज के लिए इतना ही। देखते रहिए DD Kisan. धन्यवाद।